जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज का यह जो वीडियो होगा वो बेसिक मैथ्स का सेकंड वीडियो होगा, जिसमें कि आपको संख्या पद्धति के बारे में बिल्कुल विस्तृत रूप में जानकारी दी जाएगी। देखिए दोस्तों, मेरे द्वारा एक बेसिक मैथ्स का एक सीरीज लाया गया है, जिसमें कि सारे चैप्टर का आपको फॉर्मूला, इस तरह से फॉर्मूला और परिभाषा सभी कुछ बताया जाएगा। यदि आप सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास में किसी भी क्लास में पढ़ते हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। और यदि आपका मैथ कमज़ोर है, आप मैथ को अच्छा करना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं, तो आप मेरे द्वारा पीडीएफ को बनाया हुआ पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए चाहते हैं तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, seven nine seven nine double eight double nine seven three four eight. इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप ज़रूर ले लें। बस इसमें से छोटा सा एक फीस रखा गया है, छोटा सा प्राइस रखा गया है, ठीक है ना, जिसमें कि आपको फिफ्टी रुपीज़ जो है फ़ोन पे या गूगल पे के माध्यम से पेमेंट करके उसका स्क्रीनशॉट व्हाट्सअप करना पड़ता है। उसके बाद आपको जो है इसका पीडीएफ तुरंत प्राप्त हो जाएगा सारा चैप्टर का सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास के लिए, ठीक है। आप किसी भी क्लास में पढ़ते हो, सभी क्लास के लिए आपको सारा चैप्टर का पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और एक एक करके अभी समझेंगे कि संख्या पद्धति में हम लोगों को क्या-क्या जानना जरूरी होता है। जैसे देखिए, संख्या पद्धति में सबसे पहले हम हम लोग जो है संख्या के बारे में जानेंगे। संख्या के बारे में जानेंगे, संख्या कितने प्रकार के होते हैं और संख्या किसे कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने जो दिया हुआ है, आपके सामने संख्या, सबसे पहले संख्या जो होता है वो वास्तविक होता है या फिर काल्पनिक होता है, दो तरह का होता है, है ना। ये जो संख्या है कितने तरह का है, दो तरह का। पहला है वास्तविक, दूसरा है काल्पनिक, ठीक है ना। ये दो तरह का हो गया। अब देखिए वास्तविक संख्या भी दो तरह के होते हैं, कौन कौन, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या, ठीक है, रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर, ठीक है। इसके बाद अब देखिए परिमेय संख्या फिर दो तरह का होते हैं, पूर्णांक संख्या यानी कि इंटीजर्स और भिन्न संख्या यानी कि फ्रैक्शन, ठीक है। अब पूर्णांक जो है तीन तरह का होता है, ठीक है ना। पूर्णांक तीन तरह का होता है, ऋणात्मक पूर्णांक, शून्य और धनात्मक पूर्णांक, ठीक है। इसके बाद ये शून्य और धनात्मक पूर्णांक मिल करके एक पूर्ण संख्या बनता है, तो ये दोनों मिलकर के पूर्ण संख्या बनाया जाता है। तो इसके अलावा बहुत सारा संख्या है जिसको, जिसके बारे में आपको अभी बताया जाएगा, जैसे कि आपको अभाज्य संख्या, सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य संख्या, स्व अभाज्य संख्या, यौगिक संख्या, ये सभी संख्या के बारे में बताया जाएगा। तो आज का ये वीडियो शुरुआत करते हैं। यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके मदद के लिए इस तरह का वीडियो डेली अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला जो हम लोग का टॉपिक है, सबसे पहला नंबर में यहाँ पर संख्या के बारे में समझेंगे, संख्या आखिर होता क्या है और इसका एग्जाम्पल क्या है। तो आप लोगों के सामने यहाँ पर देखिए परिभाषा लिखा हुआ है। सबसे पहले देखिए परिभाषा में क्या है, किसी भी वस्तु को, किसी भी वस्तु को, किसी भी वस्तु की उपलब्धता को व्यक्त करने के लिए जिन जिन संकेत का उपयोग किया जाता है, जिन जिन संकेत का उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, उसे संख्या कहते हैं, ठीक है, उसे संख्या कहते हैं। जैसे जीरो, दो, पाँच, बारह, दो सौ सैंतालीस इतना है, मतलब कुछ भी अगर लिखा जाता है किसी भी चीज़ को डिनोट करने के लिए उसको सांकेतिक रूप में कोई नंबर यहाँ पर लिखा जाता है तो उसे वो क्या कहते हैं, संख्या कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए इसका एग्जाम्पल समझ गए। इसके बाद अगला जो हम लोग का है, अगला है वास्तविक संख्या। वास्तविक संख्या देखिए क्या होता है। वास्तविक संख्या यानी कि रियल नंबर, इसका जो परिभाषा होता है वैसी संख्या जिन्हें संख्या रेखा पर प्रदर्शित करते हैं उसे वास्तविक संख्या कहते हैं। देखिए संख्या रेखा आपको इस तरह से होता है, यहाँ जो आपके सामने दर्शाया हुआ ये ये क्या है, संख्या रेखा का चिन्ह है। तो संख्या रेखा का बीच में जीरो होता है, ये जीरो, और इधर चलेंगे तो ऋणात्मक संख्या चलेगा, इधर चलेंगे तो धनात्मक संख्या चलेगा। तो किसी भी तरह का संख्या जिसको कि संख्या रेखा पर प्रदर्शित किया जा सके उसे क्या कहेंगे, वास्तविक संख्या कहेंगे। जैसे मान लीजिए आपको अगर कहा जाएगा कि दो दशमलव चार पाँच, दो दशमलव चार पाँच, इसको संख्या रेखा पर प्रदर्शित कीजिए, तो सबसे पहले यहाँ देखिए दो क्या है, धनात्मक संख्या है और उसके बाद दशमलव है। तो धनात्मक है तो हम लोग को इधर जा, जाना पड़ेगा, ये वाला लाइन में देखना पड़ेगा इधर में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो कहाँ है, तो दो यहाँ पर है, तो दो के बाद ही चार पाँच है, हो जाए होगा दशमलव, चूँकि दो दशमलव चार पाँच हम लोग बोले हैं, है ना। तो दो यहाँ पर है और दो और तीन के बीच में कहीं पर होगा, तो मान लेते हैं यहाँ पर होगा, ठीक है ना, मान लेते हैं कि यहाँ पर होगा कहीं पर। तो यहाँ पर जो दर्शाया गया है इस रेखा पर, इसी को क्या कहेंगे, वास्तविक संख्या या संख्या रेखा कहा जाता है, ठीक है। तो संख्या, वास्तविक संख्या का परिभाषा आप समझ गए होंगे। और इसका देखिए एग्जाम्पल में भी आपके सामने यहाँ पर लिखा गया है, एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए आपके सामने लिखा गया है क्या क्या है, ये सभी संख्या क्या है, वास्तविक संख्या है, ठीक है, वास्तविक संख्या का उदाहरण है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग का जो अगला है, अगला पॉइंट है काल्पनिक संख्या। काल्पनिक संख्या इमेजिनरी, इमेजिनरी नंबर, जैसे इसका जो परिभाषा होगा वैसी संख्या जिन्हें संख्या रेखा पर प्रदर्शित नहीं किया जा सके उसे क्या कहा जाता है, काल्पनिक संख्या कहते हैं। जैसे रूट के अंदर, रूट के अंदर कोई संख्या अगर माइनस में रहेगा तो ये संख्या को और संख्या रेखा पर नहीं प्रदर्शित किया जा सकता है, ठीक है। ये सभी संख्या को संख्या रेखा पर प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है क्योंकि रूट के अंदर माइनस में है, इसे इसलिए जो है कि काल्पनिक संख्या कहा जाता है। लेकिन, लेकिन यदि अगर यदि धनात्मक रूप में रहे, <coughs> धनात्मक रूप में रहे, जैसे देखिए दो क्या है, धनात्मक है अंडर रूट में, अंडर रूट में पाँच धनात्मक है, अंडर रूट में सात क्या है, धनात्मक है, तो ये सभी क्या होगा, वास्तविक संख्या होगा, ठीक है, क्योंकि इसको संख्या रेखा पर प्रदर्शित किया जा सकता है।
आगे का पॉइंट देखिए क्या है हम लोग का। आगे है हम लोग को परिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या का जो परिभाषा है वो बिल्कुल आसान है, इसका परिभाषा याद रखना। जैसे यहाँ पर देखिए आप सामने आपके लिखा हुआ है, ऐसी संख्या जिसे p बट्टे क्यू के रूप में लिखा जा सके, p बट्टे क्यू के रूप में लिखा जा सके, उसे क्या कहेंगे? तो परिमेय संख्या कहेंगे, ठीक है। जैसे नोट में इसका थोड़ा ध्यान रखिएगा, ये जो क्यू होगा p बट्टे क्यू के रूप में जब लिखे लिखा जाएगा तो p के जगह में जीरो आ सकता है, लेकिन q के जगह में जीरो नहीं होना चाहिए, q के जगह में जीरो नहीं हो सकता है। तो अगर यदि जीरो हो जाएगा तो वह परिमेय संख्या नहीं होगा, ठीक है ना। तो जैसे यहाँ पर उदाहरण आपके सामने क्या है, दो बट्टे तीन माइनस पाँच बट्टे दो, चार और जीरो। तो आप कहेंगे सर चार तो इसके नीचे कुछ नहीं है, चार पी बट्टे क्यू के रूप में नहीं है, तो इसको चार सिर्फ अगर लिखा हुआ रहे तो समझना है कि इसके नीचे क्या है, एक हमेशा छुपा हुआ रहता है भिन्न के रूप में, एक अगर नीचे दे दें तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, चार भी एक परिमेय संख्या हो जाएगा और जीरो भी एक परिमेय संख्या होगा। वो कैसे होगा, तो जीरो को जीरो बट्टे एक लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए जीरो भी एक परिमेय संख्या होगा, ठीक है ना। चलिए आगे का जो हम लोग का पॉइंट है, आगे का हम लोग पॉइंट है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या इसका होता है इरेशनल नंबर, वैसी संख्या जिसे पी बट्टे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सके, जस्ट अपोजिट है परिमेय संख्या का, है ना, जस्ट अपोजिट हो जाएगा इसका परिभाषा जो होगा परिमेय संख्या का जस्ट विपरीत हो जाएगा। परिमेय संख्या का परिभाषा क्या था, जिसे पी बट्टे क्यू के रूप में लिखा जा सके, और अपरिमेय का जो उदाहरण परिभाषा होगा वो जिसे पी बट्टे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा जा सके, ठीक है, उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं, ठीक है ना। उदाहरण में जैसे में आप देख सकते हैं रूट टू को जो है आप परिमेय संख्या के रूप में नहीं लिख सकते, रूट थ्री को नहीं लिख सकते, रूट एक बट्टे दो को नहीं लिख सकते, ये सभी क्या है अपरिमेय संख्या। लेकिन यहीं पर अगर बात करें रूट अंडर चार, रूट अंडर पच्चीस, रूट अंडर सोलह, ये सभी क्या है एक परिमेय संख्या है। क्या है तो परिमेय संख्या। कैसे परिमेय संख्या है, क्योंकि अंडर रूट चार का वर्गमूल होता है कितना, अंडर रूट चार का वर्गमूल होता है दो, तो दो को लिख सकते हैं दो बट्टे एक, इसलिए क्या हो जाएगा ये परिमेय संख्या आ जाएगा, क्योंकि इसे पी बट्टे क्यू के रूप में लिखा जा चुका है, ठीक है। उसी तरह से 25 जो है अंडर रूट पच्चीस अगर लिखा हुआ है आपके सामने, अंडर रूट पच्चीस अगर लिखा हुआ है तो इसका वर्गमूल कितना होता है, इसका वर्गमूल होता है पाँच, पाँच को लिख सकते हैं पाँच बटे एक, ये आ गया पी बट्टे क्यू के रूप में, है ना, पी बट्टे क्यू के रूप में आ गया आपका, तो ये क्या हो जाएगा एक परिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट हम लोगों के सामने यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए अगला पॉइंट है पूर्णांक। तो पूर्णांक यानी कि इंटेजर्स, इसका परिभाषा होता है वैसी संख्या जो पूर्ण अंक के रूप में हो, अर्थात दशमलव या भिन्न के रूप में ना हो, उसे क्या कहते हैं, पूर्णांक संख्या कहते हैं। क्या कहेंगे, पूर्णांक संख्या, मतलब पूरा पूरा अंक में होना चाहिए। जैसे चार, पाँच, आठ या माइनस दस, है ना, पूरा पूरा अंक। दस क्या है, पूरा अंक है, आठ क्या है, पूरा अंक है, पाँच क्या है, पूरा अंक है, चार क्या है, पूर्ण अंक है। तो इसका मतलब ये सभी संख्या जो होगा क्या होगा, पूर्णांक होगा, ठीक है ना, ये सभी संख्या पूर्णांक हो जाएगा। तो इसलिए आप जो है सीधा याद रखेंगे, वैसी संख्या जो पूर्ण अंक के रूप में हो, कैसा, तो पूर्ण अंक के रूप में हो, उसे पूर्णांक संख्या कहेंगे। इस तरह का एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है, ठीक है। पूर्णांक में तीन तरह का होता है, ऋणात्मक, है ना, ऋणात्मक, धनात्मक और शून्य, ये भी तीन तरह का होता है। आगे आपका है प्राकृतिक प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या को याद रखना बहुत ही आसान है प्यारे दोस्तों। कैसे याद रखेंगे? गिनती की संख्या को, गिनती की सभी संख्या, जितना भी संख्या को गिनती में लाते हैं, जितना भी संख्या होता है वो सभी संख्या क्या है, प्राकृतिक संख्या है, यानी कि नेचुरल नंबर है, ठीक है। तो एग्जाम्पल में आप समझ ही गए होंगे क्या होगा, एक से शुरुआत होगा, अनंत तक जाएगा, इन्फिनिटिव तक जाएगा। और सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या है, तो एक है, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक, और सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या क्या होगा, वो अनंत होगा, अनगिनत हो सकता है, उसका कोई जो है अभी तक मापा नहीं जा सका है, तो वो अनंत हो जाएगा, ठीक है। आगे का पॉइंट देखिए हम लोग का क्या है, पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या का परिभाषा क्या होगा, बस प्राकृतिक संख्या के आगे अगर जीरो लगा हुआ हो, है ना, जीरो से जब शुरुआत किया जाए उसे क्या कहेंगे, पूर्ण संख्या कहेंगे। तो चलिए परिभाषा को भी समझ लेते हैं। <clears throat> यहाँ देखिए, शून्य के साथ सभी प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय को पूर्ण संख्या कहते हैं। शून्य के साथ सभी प्राकृतिक संख्या के समुच्चय को पूर्ण संख्या कहते हैं। एग्जाम्पल कहाँ से शुरू होगा, जीरो से लेकर के गिनती की जहाँ तक जा सके वहाँ तक जाएगा, ठीक है। आगे चलिए, जो कि सम संख्या बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सम और विषम, है ना। तो सम संख्या को याद रखना भी बहुत ही आसान है। और इसका कैसे याद रखेंगे इसको, वैसी संख्या जो दो से पूर्णतः विभाज्य हो जाए, दो से पूर्णतः क्या हो जाए, विभाज्य हो जाए, पूरा पूरा कट जाए, उसे सम संख्या कहते हैं। उदाहरण में देखिए क्या क्या आ जाएगा, दो, चार, छः, आठ, दस, है ना, इस तरह का जो है उदाहरण आगे चलते जाएगा। तो सबसे छोटी सम संख्या क्या है, तो दो है, और बड़ी अनंत हो जाएगा, ठीक है, समझ गए आप। जैसे देखिए यहाँ पर आपको हम दो संख्या देते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए तीन हज़ार दो सौ चौवन, ये क्या होगा, ये एक सम संख्या है। कैसे, क्योंकि इसका अंतिम में देखिए क्या है, अंतिम जो संख्या है ये दो से विभाज्य हो जाएगा, कट जाएगा, तो इसलिए ये पूरा का पूरा संख्या क्या हो जाएगा, ये सम संख्या होगा। लेकिन यहीं पर तीन हज़ार दो सौ पचपन, ये क्या होगा, ये विषम संख्या होगा, क्योंकि ये संख्या जो है, ये संख्या दो से नहीं कटेगा, दो से नहीं कटेगा, इसलिए ये विषम संख्या होगा। तो इसका मतलब ये है कि विषम संख्या का भी परिभाषा आप समझ गए होंगे। इसका परिभाषा क्या होगा, वैसी संख्या जो दो से पूर्णतः विभाज्य ना हो, दो से पूर्णतः विभाज्य ना हो, उसे क्या कहेंगे, विषम संख्या कहेंगे। उदाहरण के रूप में कहाँ से शुरुआत होगा, उदाहरण हो जाएगा इसका एक, तीन, पाँच, सात, इस तरह से चलता जाएगा, ठीक है ना।
आगे का टॉपिक देखिए हम लोग का क्या है, अभाज्य संख्या। आगे का क्या है, अभाज्य। अभाज्य संख्या का जो परिभाषा होता है वो ये होता है, वैसी संख्या जो एक तथा स्वयं के अलावा किसी भी संख्या से विभाजित ना हो, एक और खुद से विभाज्य हो लेकिन किसी और संख्या से विभाज्य नहीं हो, उसे क्या कहते हैं, उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं, जैसे मैं देखिए दो जो है, दो किसे किसे कटेगा तो एक से कटेगा, एक से कटेगा और दो से ही कटेगा, बाकी किसी संख्या से नहीं कटेगा। इसके अलावा जैसे यहाँ पर देखिए ग्यारह लिखा हुआ है, है ना, ग्यारह, ग्यारह को अगर लें तो ग्यारह किससे कट सकता है, एक से विभाज्य हो सकता है और ग्यारह से ही विभाज्य हो सकता है। इसके बीच में किसी भी संख्या से विभाज्य नहीं होगा, आप करके देख सकते हैं। तो इसीलिए इसका परिभाषा ये बना है, जो संख्या एक तथा स्वयं से कटे उसे क्या कहेंगे, अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है, अभाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए नोट में लिखा गया है, अभाज्य संख्या को रूट संख्या भी कहा जाता है, अभाज्य संख्या को रूट संख्या भी कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, आगे है प्यारे दोस्तों, आगे का टॉपिक है हम लोग का स्व अभाज्य संख्या। सह अभाज्य संख्या, सह अभाज्य संख्या क्या होता है, दो या दो से अधिक वे प्राकृतिक संख्याएं जिसमें एक के अतिरिक्त कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो, यानी कि जिसका मौ सौ, मौ सौ क्या हो, मौ सौ एक हो, मौ सौ कितना होना चाहिए, एक हो, उसे क्या कहेंगे, सौ अभाज्य संख्या कहेंगे। जैसे देखिए सात और नौ, सात और नौ एक के अलावा दोनों संख्या एक के अलावा किसी से नहीं कटने वाला है, है ना, किसी से नहीं कटेगा। आप कहिएगा कि सर नौ जो है तीन से कट रहा है, लेकिन तीन से नौ कट रहा है लेकिन सात नहीं कट रहा है। अगर तीन से कट रहा है तो दोनों संख्या कटना चाहिए, अगर कोई सिंगल संख्या कटेगा तो उसको नहीं माना जाएगा। तो इसलिए सात और नौ आपस में क्या हो जाएगा, सौ अभाज्य संख्या हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सौ अभाज्य संख्या। उसी तरह से तीन और पाँच, नौ और ग्यारह क्या है, सौ अभाज्य संख्या है। आगे देखिए, आगे है हम लोग का टॉपिक है जुड़वां अभाज्य संख्या। जुड़वां अभाज्य संख्या ट्विन प्राइम नंबर, ठीक है। जुड़वां अभाज्य संख्या क्या होता है, वैसे दो अभाज्य संख्या जिसका अंतर क्या हो, दो हो, अंतर कितना होना चाहिए, दो होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देखिए क्या है, तीन और पाँच लिखा हुआ है, तीन और पाँच, तो तीन पाँच का अंतर कितना होगा, तो दो होगा, है ना, कितना होगा, दो होगा। इसको ऐसे घटा सकते हैं आप, पाँच में बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच माइनस तीन बराबर दो, यहाँ पर सत्रह माइनस उन्नीस या उन्नीस माइनस सत्रह, उन्नीस माइनस सत्रह करेंगे, सॉरी उन्नीस माइनस सत्रह करेंगे तो कितना होगा, इसका अंतर कितना हो जाएगा, दो। तो यहाँ पर इसका परिभाषा ये बन जाएगा, वैसी अभाज्य संख्याओं का युग्म जिसका अंतर दो हो, कितना हो, अंतर दो हो, उसे क्या कहेंगे, सौ अभाज्य संख्या कहेंगे, ठीक है ना। चलिए इसके बाद है भाज्य संख्या। भाज्य संख्या, भाज्य संख्या जो अंतिम टॉपिक है आपका, इसको बोलते हैं कंपोजिट नंबर। वैसी संख्या जिनके दो से अधिक गुणनखंड हो, कितना, दो से अधिक गुणनखंड हो, उसे क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, अभाज्य संख्या कहेंगे, सॉरी भाज्य संख्या कहेंगे। अभाज्य संख्या का दो ही गुणनखंड होता था, एक और एक और स्वयं से करता था, स्वयं से, लेकिन जिसका दो से अधिक गुणनखंड हो जाएगा उसे क्या कहेंगे, भाज्य संख्या कहेंगे। जैसे शुरुआत होगा चार, चार किस किस संख्या से कट सकता है, देखिए चार एक से कट सकता है, दो से कट सकता है और चार से कट सकता है। तो इसका जो गुणनखंड आया एक दो तीन, तीन बार गुणनखंड, मतलब तीन गुणनखंड आया, तो ये क्या हो जाएगा, ये भाज्य संख्या हो जाएगा, ठीक है ना, भाज्य संख्या हो जाएगा। इसी तरह से आठ ले लीजिए, आठ किस किस संख्या से कटेगा, देखिए चार बार एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा और आठ खुद से कटेगा, ठीक है ना। तो इसका कितना गुणनखंड हो गया, एक दो तीन चार, चार गुणनखंड हो गया। तो यह संख्या क्या कहलाएगा, तो भाज्य संख्या कहलाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आज का यह वीडियो यहीं पर समाप्त की जा रही है। उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से बहुत अच्छा जानकारी मिला होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया है और आप अपना गणित को मजबूत करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस तरह का अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं, अपने पास हमेशा के लिए रखना चाहते हैं, तो आप इस नंबर पर seven nine double eight double nine seven three four eight इस नंबर पर पचास रुपये फ़ोन पे या गूगल पे के माध्यम से पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजिए, आपको जो है पीडीएफ पूरा गणित का चैप्टर बाय चैप्टर आपको मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।